हेलो एवरीवन, ये आपकी नवीन शिक्षार्थी बाल Hindi Vyakaran कक्षा पाँच की बुक है। इस पुस्तक से हमने पढ़ा था पाठ अठारह विलोम शब्द। आपने इस बुक को रिवाइज किया है, अच्छे से पढ़ा है और मैंने आपको टीएलएम के माध्यम से भी इसको समझाया है। आज हम करेंगे पुस्तक कार्य। पुस्तक कार्य पेज नंबर तिरासी मतलब 83 में है, ठीक है। पहला नंबर हमारा क्या है? पहला, उचित विलोम पर गोला लगाओ। ठीक है, यहाँ पे विलोम शब्द दिए हुए हैं, जो उचित विलोम है उस पे हमको गोला लगाना है। जीवन का विलोम मौत होगा या मरण, तो मरण होगा, इस पे मैंने गोला लगाया है। मान का विलोम सम्मान या अपमान, अपमान पर मैंने गोला लगाया है। आकाश, आकाश का विलोम होगा धरती या पाताल, तो पाताल होगा, पाताल पे मैंने गोला लगाया है। प्रेम, प्रेम का विलोम घृणा होगा कि क्रोध, तो घृणा होगा, इस पे मैंने गोला लगाया है। प्रातः, प्रातः का विलोम सायं या शाम, तो सायं होगा, इस पे मैंने गोला लगाया है। उसी तरीके देखिए आगे बढ़ते हैं। हर्ष, हर्ष का विलोम दुख होगा कि शोक, तो शोक होगा, उस पे मैंने गोला लगाया है। कोमल, कोमल का विलोम कठिन होगा या कठोर, तो कठोर पे मैंने गोला लगाया है। वीर, वीर का विलोम होगा कायर या बहादुर, तो कायर होगा, इस पे मैंने गोला लगाया है। निंदा, निंदा का विलोम स्तुति या प्रशंसा, तो स्तुति होगा। और जय का विलोम पराजय होगा या हार, तो पराजय होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नंबर टू, विलोम शब्द लिखो। विलोम शब्द हमको लिखना है। गुरु, गुरु का विलोम क्या होगा? शिष्य। धनी, धनी का विलोम निर्धन। गुण, गुण का विलोम दोष या अवगुण दोनों हो सकता है। आयात, आयात का विलोम निर्यात। मूक, मूक का विलोम वाचाल। यहाँ पर देखते हैं उन्नति, उन्नति का अवनति विलोम होगा। प्राचीन, प्राचीन का विलोम आधुनिक या नवीन होगा। आशा का विलोम निराशा होगा। विस्तृत, संक्षिप्त, विपरीत का विलोम संक्षिप्त होगा। लिखित, लिखित का विलोम अलिखित होगा। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए तीसरा नंबर, रेखांकित शब्दों के विलोम लिखकर वाक्य पूरे करना है। इनमें जो रेखांकित शब्द है इनको विलोम लिख के हमको वाक्य पूरा करना है। सत्य की सदा जीत होती है और ये विलोम है की हार होती है। तो सत्य का विलोम क्या हो जाएगा? असत्य। माँ पूरे महीने की आय और ये आपका क्या हो जाएगा? खाली स्थान है का ब्यौरा रखती है। आय का विलोम क्या हो जाएगा? व्यय। तो माँ पूरे महीने की आय और व्यय का ब्यौरा रखती है। ग वाला भारत की संस्कृति में खाली स्थान में एकता के एकता के दर्शन होते हैं। तो भारत की संस्कृति में अनेकता में एकता के दर्शन होते हैं। ठीक है? अब घ वाला देखो, सही शब्द का प्रयोग न करने से अर्थ का खाली स्थान हो जाता है। तो खाली स्थान में हम क्या लिखेंगे? अर्थ का विलोम क्या हो जाएगा? अनर्थ। तो सही शब्द का प्रयोग न करने से अर्थ का अनर्थ हो जाता है। अंगा वाला कक्षा में केवल दो छात्र ही उत्तीर्ण दो छात्र ही खाली स्थान रहे, शेष सभी उत्तीर्ण। तो उत्तीर्ण का विलोम क्या हो जाएगा? अनुत्तीर्ण। तो कक्षा में केवल दो छात्र ही अनुत्तीर्ण रहे, शेष सभी उत्तीर्ण हैं, है ना? मतलब अब समझ में आ गया आपको? चलिए, आप लोग ये Book Work को, पुस्तक कार्य को अपने पुस्तक में सुंदर हैंडराइटिंग में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, बाय।